हेलो इभरिवन तो आज के ये वीडियो में अपन दिखेंगे 5i-3 by 5i का वैल्यू कैसे लाना है सिंपल सा कोश्चन है तो पहले अपन क्या करेंगे नंबर नंबर को मल्टिप्लाइ करेंगे 5 और माइनस 3 by 5 को मल्टिप्लाइ करो और जो आयोटा वाला पार्ट है i into i उसको अलग से मल्टिप्लाइ करो चलो तो अभी एक कुछ कैंसेलेशन होंगा यह 5 by कैंसल होंगा यहां भी बचेंगा माइनस 3 इदर आजाएंगा i स्क्वेर और i स्क्वेर का वैल्यू रहता है माइनस 1 तो माइनस 3 into माइनस 2 वना जाएंगा 3 हो गया अंसर ओके चलो थैंक्यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करो शेर करो कमेंट करो फॉर मोर वीडियो यू कैं सब्सक्राइब मैं चैनल चलो मिलते हैं अगले वीडियो में